हेलो दोस्तों, my own Tech Guide में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने Airtel upi के माध्यम से कोई ट्रांजैक्शन किया है या फिर कोई रिचार्ज किया है और आपका पैसा कट गया है और आपका रिचार्ज नहीं हुआ है या फिर आपकी सर्विस पूरी नहीं हुई है, तो ऐसे में आपको अपना पैसा refund kaise लेना है। दोस्तों, यहाँ पे मैंने इसका एक और वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि मेरा पैसा जो है फंसा हुआ है, तो वो पैसा मैंने refund ले लिया है और मैंने किस प्रकार से लिया है आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे मैं ट्रांजैक्शन में आपको दिखा देता हूँ। मैंने Airtel upi के माध्यम से अपना ट्रांजैक्शन किया था और जो कि यहाँ पे पैसा कट गया था और रिचार्ज नहीं हुआ था, और इसमें मेरा पेटीएम पेमेंट बैंक लिंकेड था, जो भी मेरा यूपीआई एयरटेल का है उसमें पेटीएम पेमेंट बैंक लिंक था, तो उसका पैसा कट गया था और पैसा refund नहीं हो रहा था। और इसके बाद मैंने एयरटेल कस्टमर केयर को मेल किया तो वहाँ से मुझे रिप्लाई आया कि आपका पैसा जो है सक्सेसफुल हो चुका है और ट्रांजैक्शन जो है सक्सेसफुल हुआ है, लेकिन मेरा जो है रिचार्ज नहीं हुआ था। मैंने स्क्रीनशॉट वगैरह भी भेजा लेकिन उन्होंने माना ही नहीं और रिप्लाई में यही दिया कि आपका जो है सक्सेस हो चुका है। और दोस्तों, इसके बाद मैंने पेटीएम से कांटेक्ट किया और पेटीएम के हेल्प सपोर्ट से, क्योंकि मेरा जो पेटीएम पेमेंट बैंक है तो मैं वहाँ से भी कांटेक्ट कर सकता हूँ। तो दोस्तों, अगर आपको कोई भी पैसा फंस रहा है तो आप रिलेटिव बैंक में भी इसका कंप्लेन करिए। तो दोस्तों, यहाँ पे मेरा जो पेटीएम पेमेंट बैंक का सपोर्ट होता है, यहाँ पे अगर आप जाएंगे तो आपको नीचे देखने को मिलेगा हेल्प एंड सपोर्ट, तो यहाँ से आप कंप्लेन कर सकते हैं। और मान लीजिए आपको कोई ब्रांच में अकाउंट है, ये तो ऑनलाइन है, तो आप वहाँ पे जाके एप्लीकेशन दे सकते हैं, तो वहाँ से आपका पैसा जो है मिल जाएगा, refund हो जाएगा। और यहाँ पे एयरटेल कस्टमर केयर सर्विस जो है इतनी बेकार है और कुछ समझती नहीं। तो दोस्तों, यहाँ पे मैंने एयरटेल को इसके बारे में कंप्लेन किया, तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक बार किया तो सेम रिप्लाई आया जो कि एयरटेल की ओर से आया था कि ट्रांजैक्शन वगैरह सक्सेसफुल हो चुका है। फिर इसके बाद मैंने फिर से इस प्रकार से लिखा, I did recharge इस यूपीआई के माध्यम से, और जिसका transaction failed हो गया और पैसा भी कट गया और रिचार्ज डन नहीं हुआ, इस प्रकार से मैंने लिखा। और इसके बाद यहाँ पे एक टिकट जो है इसका टिकट आईडी मिली और इस प्रकार से चार घंटे में उन्होंने कहा कि रिस्पॉन्स दिया जाएगा। फिर इसके बाद मैंने यहाँ से एग्जिट कर दिया और इसके बाद यहाँ से फिर उन्होंने मेल किया कि दो से तीन दिन में हम आपके पास फिर से पहुँचेंगे। और इसके बाद फिर से एक दिन मैसेज आया जो मेरा रिचार्ज हो गया नहीं हुआ था और तो इसका reversal has been done at और यहाँ पे सात दिन का फिर से बोला गया कि मैं merchant bank में take up to seven days to accept or reject. तो फिर से पेटीएम ने जब merchant bank यानी एयरटेल को भेजा तो उसके बाद यहाँ पे एयरटेल ने एक्सेप्ट किया और जो चार्ज बैक है मेरा उसको refund कर दिया। यानी यहाँ पे अगर मेरा रिजेक्ट हो जाता तो पैसा नहीं आता और एक्सेप्ट हो गया तो उसके बाद मेरा पेमेंट जो है पैसा refund आ गया था। तो दोस्तों यहाँ पे इस प्रकार से आप कंप्लेन करेंगे तो यहाँ पे मेरी जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो चुकी है और यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ मेरा जो refund है वो भी आ चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं और यहाँ पे मेरा सिक्सटी फाइव रुपये का refund जो है आ चुका है और यहाँ पे मैंने ये कंप्लेन किया था उसके माध्यम से आया, नहीं तो ये मेरा पैसा वापस ना आता। तो इस प्रकार से मैंने अपने रिलेटिव बैंक से कंप्लेन किया और उन्होंने फिर एयरटेल को कंप्लेन भेजा। इसके बाद मेरा refund मिला और एयरटेल डायरेक्ट refund नहीं दे रहा था और आपको मेल का भी मैं स्क्रीनशॉट दे दूंगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपना refund ले सकते हैं। सो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो से हेल्प मिली होगी। सो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।